गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम पाठ बीस पढ़ेंगे। पाठ का नाम है ईर्ष्या तू ना गई मेरे मन से, और इस पाठ के लेखक हैं श्री रामधारी सिंह दिनकर। लेखक का कहना है कि जब ईर्ष्यालु मनुष्य ये देखता है कि कोई वस्तु किसी अन्य के पास है लेकिन उसके पास नहीं है, तो उसके मन में पनपी ये अभाव की भावना सदैव उसे डंक मारती रहती है। लेखक का कहना है कि डंक से उत्पन्न कष्ट को सहन करना उचित नहीं है, लेकिन ईर्ष्यालु मनुष्य कष्ट को सहन करने के अतिरिक्त और कुछ भी नहीं कर सकता। चलिए पाठ आरंभ करते हैं। मेरे घर के दाहिने एक वकील रहते हैं, ये लेखक का कहना है, जो खाने पीने से अच्छे हैं, दोस्तों को भी खूब खिलाते हैं और सभा सोसाइटियों में भी काफ़ी भाग लेते हैं। बाल बच्चों से भरा पूरा परिवार, नौकर भी सुख देने वाले और पत्नी भी अत्यंत मृदुभाषिनी, मधुर बोलने वाली। भला एक सुखी मनुष्य को और क्या चाहिए? मगर वे सुखी नहीं हैं। उनके भीतर कौन सा दाह है, कौन सी जलन है, इसे मैं भली भांति जानता हूँ। दरअसल उनकी बगल में, उनके घर के पास में जो बीमा एजेंट है, उनके विभव की वृद्धि से, उनके ऐश्वर्य की वृद्धि से वकील साहब का कलेजा जलता रहता है। वकील साहब को भगवान ने जो कुछ दे रखा है वह उनके लिए काफ़ी नहीं दिखता। वे इस चिंता में भुने जा रहे हैं कि काश एजेंट की मोटर, उसकी मासिक आय और उसकी तड़क भड़क भी मेरी हुई होती। ईर्ष्या का यही अनोखा वरदान है। जिस मनुष्य के हृदय में ईर्ष्या घर बना लेती है, वह उन चीज़ों से आनंद नहीं उठाता जो उसके पास मौजूद हैं, बल्कि उन वस्तुओं से दुख उठाता है जो दूसरों के पास है। वह अपनी तुलना दूसरों के साथ करता है और इस तुलना में अपने पक्ष के सभी अभाव उसके हृदय पर दंश मारते रहते हैं, डंक मारते रहते हैं। दंश के इस दाह को भोगना, डंक के इस जलन को भोगना कोई अच्छी बात नहीं है, मगर ईर्ष्यालु मनुष्य करे भी तो क्या। आदत से लाचार होकर उसे वह वेदना भोगनी पड़ती है। एक उपवन को पाकर भगवान को धन्यवाद देते हुए उसका आनंद नहीं लेना और बराबर इस चिंता में निमग्न रहना इसमें लगे रहना कि इससे भी बड़ा उपवन क्यों नहीं मिला, एक ऐसा दोष है जिससे ईर्ष्यालु व्यक्ति का चरित्र भी भयंकर हो उठता है। अपने अभाव पर, अपनी कमी पर दिन रात सोचते सोचते वह सृष्टि की प्रक्रिया को भूलकर विनाश में लग जाता है। ये नहीं कि जो उच्च उसके पास है वह उससे प्रसन्न रहे, बल्कि दूसरी तरफ़ वह उससे जलने लगता है और अपनी उन्नति के लिए उद्यम करना छोड़कर, अपनी उन्नति के लिए परिश्रम करना वो छोड़ देता है और वह दूसरों को हानि पहुँचाने को ही अपना श्रेष्ठ कर्तव्य समझने लगता है। वह सोचता है कि मुझे दूसरों को हानि पहुंचानी ही है। ईर्ष्या की बड़ी बेटी का नाम निंदा है। जो व्यक्ति ईर्ष्यालु होता है, वही व्यक्ति बुरे किस्म का निंदक भी होता है, दूसरों की बुराई भी करता है। दूसरों की निंदा वह इसलिए करता है कि इस प्रकार दूसरे लोग जनता अथवा मित्रों की आँखों से गिर जाएँगे। वह दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश करता है और नीचा गिराने की कोशिश में हर वक्त वह लगा भी रहता है। और तब जो स्थान रिक्त होगा उस पर अनायास मैं ही बिठा दिया जाऊँगा। मतलब उसको नीचा गिराकर जो ऊँचा स्थान शेष बचेगा उस पर मैं विराजमान हो जाऊँगा। मगर ऐसा ना आज तक हुआ है और ना आगे होगा। दूसरों को गिराने की कोशिश तो अपने को बढ़ाने की कोशिश नहीं कही जा सकती। एक बात और है कि संसार में कोई भी मनुष्य निंदा से नहीं गिरता। उसके पतन का कारण अपने ही भीतर के सद्गुणों का ह्रास होता है, वह अपने ही गुणों में कमी कर बैठता है। इसी प्रकार कोई भी मनुष्य दूसरों की निंदा करने से अपनी उन्नति नहीं कर सकता। उन्नति तो उसकी तभी होगी जब वह अपने चरित्र को निर्मल बनाए, स्वच्छ बनाए, साफ बनाए तथा अपने गुणों का विकास करे। बच्चों, पाठ का शेष भाग हम कल पढ़ेंगे। धन्यवाद।